Hello friends, I am is problem को solve करते हैं, कहता है, the value of 4 minus under root 0.04 divided by 4 plus under root 0.4 is close to और 4 option दिया है, पूछता है, कौन सा option सही होगा? तो ये जो expression दिया है, वो क्या है? 4 minus under root 0.04 divided by 4 plus under root 0.4, ठीक है, जैसा कि मैं पता है कि 0.04 का जो square root होता है, वो क्या होता है? 0.2 होता है, ठीक है? और 0.4 का square root, ये कोई perfect square तो है नहीं, तो इसको हम क्या करेंगे? इसकी value put करके इस expression में देखते हैं कि क्या आता है, जाए नेक्स step करते है, 4 minus, इसका जो value आएगी under root 0.04 की, वो आएगी 0.2, divided by 4 plus, under root 0.4 की value होती है, 0.632, ठीक है? इसको add, 4 को minus कर देंगे 0.2 से, तो क्याएगा 3.8 आएगा? उसी तरीके से, 4 में जब 0.632 add करेंगे, तो 4.632 आएगा, जो roughly है, कितने के बराबर? 0.8 के और option 2, 0.8 साहिए.